ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna यूट्यूब channel पर। दोस्तों, आ चुकी है साल की सबसे बड़ी पूर्णमासी, sawan purnima रक्षाबंधन। इस पूर्णमासी को चार चार दुर्लभ संयोग बन रहे हैं और ऐसा कई सालों के बाद में आता है। एक तो सावन का महीना, दूसरा सावन पूर्णमासी, तीसरा सावन का सोमवार और चौथा पांच पांच ग्रह बहुत ही अच्छी स्थिति में रक्षाबंधन का पर्व। तो इतना बड़ा दिन है, इस दिन अगर आप पूजा करते हैं, उपाय करते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी सभी राशि वालों की। दोस्तों, कुछ साल के ऐसे दिन होते हैं जो बहुत सिद्ध दिन होते हैं। इन दिनों में अगर भगवान की पूजा की जाए तो मनोकामना अवश्य पूरी हो जाती है। सबसे पहले सुबह स्नान के बाद में लड्डू गोपाल जी को स्नान कराएं। स्नान कराते समय देवकी सुत गोविंदम वासुदेवम जगतपते देही में तनम कृष्णम त्वाम हम शरणगत है। अगर शरीर में कोई परेशानी है तो कृष्णाय वासुदेवाय हरि परमात्मने प्रणत क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। इन मंत्रों का जाप करते हुए या फिर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करते हुए भगवान को स्नान कराएं। स्नान कराने के बाद में पीले चंदन का टीका, भगवान को पीले चंदन का टीका आपको लगाना है और फिर भगवान को तुलसी पत्र, पूर्णमासी के दिन केले का फल और तुलसी पत्र भगवान को समर्पित करें। भगवान के सामने दीपक जलाएं, भगवान को पंचामृत पंचमेवा समर्पित करें। सत्यनारायण भगवान की कथा का श्रवण करें। शास्त्रों के हिसाब से कहा गया है कि अगर बत्तीस पूर्णमासी सत्यनारायण भगवान की कथा कर ली जाए तो घर में कभी किसी भी प्रकार की परेशानी रहती नहीं है। पुत्र भी प्राप्त होता है, धन भी आता है, सुख समृद्धि रहती है, दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की मिलती है और भगवान का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। इस दिन भगवान शिव का अभिषेक करें और भगवान शिव को खीर का प्रसाद समर्पित करें। भगवान शिव को बेलपत्र चढ़ाएं और साथ ही पुष्प चढ़ाएं, लेकिन खीर का प्रसाद जरूर समर्पित करें। पितरों के सामने दीपक जलाएं और पितरों को भी खीर का प्रसाद समर्पित करें और पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के परिक्रमा करें। एक पूड़ी पर या रोटी पर खीर रखें और उस पर थोड़े से तिल डालें और गौ माता को जा कर के खिला दें एक फल के साथ में। गौ माता का आशीर्वाद प्राप्त होगा और आपकी मनोकामना पूरी होगी। कई राशियों का योग इस दिन बहुत ही अच्छा है। कई राशियां जो बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली हैं, जैसे मेष राशि, वृषभ राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, तुला राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि, मीन राशि, ये राशियां हैं बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली हैं। इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। आने वाला दिन, आने वाले समय, महीने आपके लिए खुशियों भरे रहने वाले हैं। आपके जीवन में हर प्रकार का सुख और वैभव प्राप्त होगा। तो जो उपाय मैंने आपको बताए हैं, ये उपाय आपको जरूर करने हैं। और इस दिन भगवान के सामने रखा हुआ प्रसाद जरूर खाना है। केले का, पंचमेवा, खीर का प्रसाद जरूर खाना है आपको। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।